हेलो, मैं डॉक्टर प्रतीक्षा, प्रिवेंटिव कार्डियोलॉजिस्ट, आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पे आपको टिप्स देने वाली हूँ और वो विषय है Palpitation Of Heart. हम लोग ने सुना तो है ही कि दिल धक धक करने लगा और बहुत टाइम हम जब भी एक्साइट हो जाते हैं, पार्टी में जाते हैं, कभी अच्छे समाचार सुनते हैं तो भी धड़कन तेज़ हो जाती है, बुरे समाचार सुनते हैं तो भी धड़कन तेज़ हो जाती है, बहुत रोना आता है तो भी धड़कन तेज़ हो जाती है। Because हमारे दिल की धड़कन का इमोशन के साथ एक रिश्ता है। लेकिन ये सिर्फ इमोशन के रिलेटेड ही तेज़ हो जाती है या टेक्निकली हार्ट की बीमारी के रिलेटेड, ये जानना बहुत ही आवश्यक है। और इसके बारे में मैं थोड़ी आपको सलाह दूंगी कि कभी भी अगर आप कोई भी एक्टिविटी करने जा रहे हैं, जैसे कि आप वॉकिंग, रनिंग, और सडनली आपकी हार्ट बहुत तेज़ होने लगता है, धड़कन, जैसे कि आपको सुनाई दे रही है आपकी धड़कन, तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर के पास जाके ईसीजी करके जांच करवानी चाहिए। मैं दर्शकों को बताना चाहती हूँ कि नॉर्मल अपना जो हार्ट का बीटिंग होता है वो 70 पर मिनट होता है, मतलब एक मिनट में 70 बार अपना हार्ट बीट करता है। और जब भी वो 90 से ऊपर या 100 के ऊपर जब भी बढ़ जाता है तभी हम उसे पैल्पिटेशंस या धड़धड़ होना कहते हैं। कभी-कभी ये धड़कन बहुत कम भी हो जाती है, मतलब 50-60, वो भी खतरा होता है क्योंकि उसमें कभी-कभी हमारे अंदर का जो पेसमेकर होता है वो ठीक से नहीं चलता है। तो धड़कन बहुत कम है या बहुत ज़्यादा है तो उसका कभी-कभी पेसमेकर अपना जो हार्ट का होता है उसके साथ भी संबंध होता है, अपनी जो हार्ट की लय के साथ। तो उसके लिए जैसे कि 24 आवर्स हम ईसीजी मॉनिटरिंग करते हैं, हॉल्टर मॉनिटरिंग करते हैं, वो जांच करवानी पड़ती है। और दूसरी बात यह है कि अगर आप 30 प्लस है तो आपको रूटीन स्क्रीनिंग टेस्ट जो ऐसे होती है कि ईसीजीज है, स्ट्रेस टेस्ट है, वो भी करवाना चाहिए, ताकि अगर आपकी जो हार्ट रेट ज़्यादा है वो हार्ट के ब्लॉकेजेस के संबंधित है कि नहीं, उसकी आप जांच पड़ताल कर सकते हैं। और एक दूसरा इम्पॉर्टेंट मैं कहना चाहूँगी कि डायग्नोसिस के साथ साथ दिल की धड़कन को कंट्रोल रखने के लिए योगा और ध्यान बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। योगा और मेडिटेशन से हार्ट रेट कंट्रोल होता है, ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल होता है और काफ़ी बार इमोशनल रीज़न या कोई भी टेक्निकल ख़राबी के बिना जो पैल्पिटेशंस का जो प्रॉब्लम होता है उसमें हम दवाई देते हैं। लेकिन दवाई के साथ साथ हमने मरीज़ों में देखा है कि अगर वो योगा और ध्यान करते हैं तो दवाइयाँ बहुत कम लेनी पड़ती है या नहीं भी लेनी पड़ती। दो इम्पॉर्टेंट टिप्स जो मैंने आपको दी है कि योगा और प्राणायाम से धड़कनों पे कंट्रोल, और दूसरा सबसे बड़ा इम्पॉर्टेंट पॉइंट कि Health चेकअप पे एम्फेसिस।
अगर आपको एबनॉर्मल कोई भी चिन्ह दिखता है तो आप तुरंत अपने डॉक्टर के पास जाइए और उसकी तहकीकात कीजिए। आप ज़रूर अपने हार्ट को सेफ रख सकते हैं because a healthy heart leads to healthy life.